हाय फ्रेंड्स, क्या आप भी अपने business पे अपने sales के वॉल्यूम को बढ़ाना चाहते हैं? तो सबसे पहले मेरी एक बात समझ लीजिएगा, बहुत मेहनत करने के बाद, बहुत ज़्यादा मार्केटिंग करने के बाद, प्रमोशन करने के बाद, ब्रांडिंग करने के बाद, एडवर्टीजमेंट करने के बाद आपके पास क्लाइंट्स की लीड्स आती हैं और उन लीड्स को जब आप बहुत मेहनत से फॉलो अप करते हैं तब जाके sales कन्वर्जन पर पहुंचती है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कम बड़े-बड़े ब्रांड्स ऐसी कौन सी स्ट्रेटेजी अपनाते हैं कि वो सेल करते समय एक कंज्यूमर को जितनी की वो चीज़ खरीदने के लिए आया था उससे ज़्यादा की चीज़ बेच देते हैं। यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है, जब एक बायर आपके आउटलेट पर, आपकी शॉप पर, आपके ऑफिस में, आपकी कंपनी में आए और वो सेल मतलब आपका प्रोडक्ट लेने के लिए तैयार हो, तो सबसे पहले अप सेलिंग के फार्मूले को ज़रूर इस्तेमाल करें। आज बड़े-बड़े ब्रांड्स इसका इस्तेमाल करते हैं। मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। एक व्यक्ति डेल के शोरूम में गया और उसका बजट था लगभग तीस हज़ार। तो वहाँ sales एग्जीक्यूटिव है ना, उसने सबसे पहले पूछा कि सर आप किस बजट का कंप्यूटर या लैपटॉप देखना चाहते हैं? उसने कहा जी मेरा तीस हज़ार का बजट है। वो जो sales एग्जीक्यूटिव ना बड़ा एक्सपर्ट होता है, वो सबसे पहले आपको दिखाता है कि सर आओ मैं आपको एक मॉडल दिखाता हूँ और ये मॉडल सिर्फ सत्ताईस हज़ार रुपये का है, इसमें आपको एट जी बी रैम और आई सेवन मिलेगा। फाइन, मैं एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूँ ताकि आप इस बात को समझ सकें। वो कहता है सर सत्ताईस हज़ार का पीसी है, उसमें एट जी बी रैम है और आई सेवन है। आप तुरंत कहेंगे यार कोई अपडेट वर्जन दिखाओ, इससे और एडवांस मॉडल दिखाओ, क्योंकि उसने जान लिया आपका बजट है तीस हज़ार और वो चीज़ दिखा रहा है सत्ताईस हज़ार की, है ना। तो उसने कहा कि सर मेरे पास इससे अपग्रेड वर्जन है, वो है आई ट्वेल्व और यहाँ पर आपको सिक्सटीन जी बी रैम मिलने वाली है और साथ में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है टू टी बी की आपको हार्ड डिस्क मिल जाएगी ताकि आपका ज़्यादा डेटा स्टोर हो सके। आपने कहा ये पीसी कितने का है? उसने कहा सर ये जो पीसी है वो बत्तीस हज़ार का है। तो देखिए आपका बजट है तीस हज़ार, उसने पहले आपको ऑफर किया सत्ताईस, आपको लगा तीन हज़ार बच रहे हैं, फिर उसने कहा बत्तीस हज़ार, तो आपने कहा तीस तो मैं ले ही रहा था ना, चल दो हज़ार बढ़ रहे हैं, कोई बात नहीं अपग्रेड वर्जन लेता हूँ। कहता सर मेरे पास ना इससे भी और अपग्रेडेड एक वर्जन है जो है सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये का, और इसमें क्या है, जो यहाँ पर आपका आई ट्वेल्व था वो आई सेवनटीन है, प्लस यहाँ पर बत्तीस जी बी की आपकी रैम है और प्लस फाइव टी बी की इसमें हार्ड डिस्क है। मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ये मत कीजिएगा कि सर पैंतीस हज़ार रुपये में फाइव टी बी कैसे मिल जाएगा, है ना। तो ये एग्जाम्पल के रूप में आपके साथ है। तो वो आपको धीरे धीरे बताना शुरू करेगा कि सर मेरे पास ये मॉडल्स हैं और इसमें एक्स्ट्रा जो पॉसिबिलिटी है ना, इसमें जो रैम का स्लॉट है वो एक्सटेंडेबल है, आप आसानी से आगे और रैम बढ़ा सकते हैं। आने वाले समय में ना आपको और स्पीड चाहिए होगी, तो ये आपके लिए जो मॉडल है ज़रा बेस्ट है। तो वो आसानी से आपके तीस हज़ार के बजट को बत्तीस तक ले गया और बत्तीस से पैंतीस तक ले गया। और जैसे ही आपने ये मॉडल देखा तो आपको वो समझा देगा कि सर अगर आप ये मॉडल लेते हैं ना तो सिर्फ तीन हज़ार रुपये का अंतर है, अगर आप ये मॉडल लेते हैं तो अपग्रेड की संभावना नहीं है क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा रैम के लिए स्लॉट नहीं लगा हुआ, लेकिन यहाँ आप लेते हैं तो एक्स्ट्रा रैम का स्लॉट मिल जाता है। आपने तुरंत अपने माइंड को मेकअप कर लिया, यार बत्तीस हज़ार तो मैं खर्च ही रहा हूँ ना, सिर्फ तीन हज़ार रुपये और देके मुझे एडवांस प्रोडक्ट मिल जाने वाला है। इस फार्मूले को हम अप सेलिंग का फार्मूला कहते हैं।
बड़ी बड़ी कंपनीज के sales person, marketing executive, marketing manager, sales manager और पूरा स्टाफ जो sales पर लगा होता है, उनको इस चीज़ के लिए प्रॉपरली ट्रेंड किया जाता है कि सबसे पहले कंज्यूमर की डिमांड को समझो, उसके बजट को समझो और बजट से कम चीज़ ऑफर करके धीरे धीरे करके उसको अपसेलिंग के मेथड से आगे लेकर जाओ। यही बात जब वो आपको अपसेलिंग कर चुका होता है तो यही बात आ जाती है फिर क्रॉस सेलिंग की। आपका बजट था तीस हज़ार और आपने पैंतीस हज़ार रुपये का आपने पीसी उससे खरीद लिया। वो बहुत फिर आपको बताता है कि सर मेरे पास ना आपके लिए कॉम्बो ऑफर है, मैं आपको एक स्पीकर का सेट दे रहा हूँ। सर वैसे तो वो स्पीकर का सेट पंद्रह हज़ार रुपये का है, लेकिन अगर आपने जो ये पीसी लिया है इसी कॉम्बो में मुझसे साथ में लेते हैं तो आपको नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का पड़ेगा, मतलब दस हज़ार रुपये का पड़ेगा। आपको लगता है ये तो अच्छी ऑफर है, चलो मैं एक ये पीसी के साथ में स्पीकर भी ले लेता हूँ। जैसे ही आपने स्पीकर लिया वो कहेगा सर यूपीएस भी हम यहाँ पर देते हैं, और यूपीएस वैसे तो पैंतीस सौ रुपये का है, पर यहाँ पर आप लेते हैं तो टू ट्रिपल नाइन का यूपीएस का कॉम्बो भी मैं आपको दे देता हूँ, ये भी आपको ऑफर कर देता है। उसके बाद वो एक एक करके बहुत सारे प्रोडक्ट आपको ऑफर करता है। मतलब यदि वो आपके बजट को समझ गया तो आपके चेहरे को स्टडी करके ही वो क्रॉस सेलिंग का फार्मूला लगाकर आपको कंटिन्यू चीज़ें ऑफर करता रहता है। और धीरे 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 जहां आप तीस हज़ार के बजट को लेकर गए थे वहां आपको पचास हज़ार रुपये का बेनिफिट, पचास हज़ार रुपये की सेल वो आपको कर देता है, जिसमें आपको बता रहा है कम से कम बीस हज़ार का आपको बेनिफिट हो रहा है। इसको बोलते हैं हम क्रॉस सेल। फाइन, यही बात आप बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे मैं बात करता हूँ कोटॉन्स है, चार्ली है, लिफ्लिप है, बहुत सारे बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, वो सारे अपसेल और क्रॉस सेल दोनों ही मेथड का इस्तेमाल करते हैं। फाइन, इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात है कस्टमर रिलेशनशिप, मतलब आपका रिलेशन अपने क्लाइंट से कैसा मेंटेन हुआ है। जो ये सेल्समैन होता है ना, ये आपसे ऐसे बात करेगा जैसे कि आपका बिल्कुल खास दोस्त है और आपके टेस्ट एंड प्रेफरेंस को वो समझ गया है, और वो कंपनी में तो केवल आप ही का फ़ायदा करवाने के लिए लगा हुआ है, और वो पूरी कोशिश करता है कि आपका उससे रिलेशन बहुत बेस्ट हो जाए, और वो आपसे आपका मोबाइल नंबर भी मांग लेता है। और जैसे ही आप मोबाइल नंबर उसको देते हैं, वो कभी आपको गुड मॉर्निंग, कभी गुड इवनिंग, कभी बर्थडे, कभी एनिवर्सरी, रेगुलर आपको विशेष भेजता रहता है, जिसकी वजह से आपका रिलेशन उस sales पर्सन के साथ बहुत बेहतर बन जाता है। और उसके बाद जब आपका रिलेशन किसी भी sales पर्सन के साथ बहुत बेहतर हो जाता है तो वहाँ पर पॉसिबिलिटी होती है कि जब भी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो आप सबसे पहले रिपीट ऑर्डर के लिए उसी व्यक्ति को कांटेक्ट करेंगे। और रिपीट ऑर्डर के साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपका रिलेशनशिप आपके sales पर्सन से बहुत बेहतर हो गया है तो आप वहाँ पर उसको रेफर भी देने वाले हैं, रेफरल बेनिफिट देने वाले हैं। और रेफरल बेनिफिट का एक सबसे बड़ा फार्मूला क्या है, फ़ायदा क्या है? और ये फ़ायदा है कि जब आप सामने वाला व्यक्ति आपको रेफरेंस देता है ना, तो वहां पर उसकी क्रेडिबिलिटी भी उस प्रोडक्ट के साथ जुड़कर, एक्सपीरियंस उस प्रोडक्ट के साथ जुड़कर, सेटिस्फैक्शन उसके साथ जुड़कर आपके sales के वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करना बहुत आसान कर देता है। फाइन, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रांड्स किस तरह से सेल करते हैं, वो इन तीन स्टेप्स को फॉलो करते हैं, क्योंकि बड़ी मुश्किल से आपके पास sales की लीड्स कन्वर्जन के बाद sales में कन्वर्ट होने के लिए आपके पास आई थी। तो आप भी इसी फार्मूले का इस्तेमाल करें और बहुत आसानी से अपने sales वॉल्यूम को बढ़ाएं। फ्रेंड्स, sales से रिलेटेड, मार्केटिंग से रिलेटेड, business growth से रिलेटेड, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड किसी भी प्रश्न को आप पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, मेरी टीम आपके सवाल का जवाब जरूर देगी। फ्रेंड्स, business से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में लिखकर अपने बात को जरूर हमारे साथ शेयर करें। इसके अलावा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से आए। फाइन, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।